thought को मारा नहीं जा सकता, thought कहीं जाने वाला नहीं है। एक thought से दस और thought पैदा हो जाते हैं, दस thought से एक हजार और thought पैदा हो जाते हैं। ये हमें छोड़ने वाले नहीं हैं, ये हमेशा हमें जकड़े रखते हैं। इंसान हमेशा thought का गुलाम रहता है। thought को कंट्रोल करने का सिर्फ एक तरीका है और वो है Spirituality, रूहानियत। thought के लिए एफर्ट करनी पड़ती है और Spirituality जो है वो एफर्टलेस, एफर्टलेसली आपको खुद से मिलवा देती है। हम हमेशा thought के गुलाम रहते हैं, thought में बंधे रहते हैं, हमेशा mind के लेवल पर जो है वो काम करते हैं, हमेशा हम mind की दुनिया में रहते हैं, हमेशा एफर्ट करते रहते हैं कि कुछ ये हो जाए, कुछ वो हो जाए, कुछ मिल जाए। इस तरह सुकून नहीं मिल सकता। thought दलदल की तरह है, इंसान इस दलदल से नहीं निकल सकता। एक thought आएगा, दूसरा आएगा, तीसरा आएगा, चौथा आएगा, आप हमेशा सोचते रहोगे, सोचते रहोगे और इस सोच की वजह से ही इंसान की तबाही है। दलदल से, दलदल से निकलना है तो आपको स्पिरिचुअल पाथ पे आना होगा, ये सवाल उठाना होगा कि मैं कौन हूं, मैं क्या हूं, क्या मैं mind हूं, क्या मैं thought हूं या कुछ और हूं। ये सवाल उठाना पड़ेगा। thought क्या है जी? thought की वजह से ही गुस्सा पैदा होता है, thought की वजह से ही जेलसी पैदा होती है, thought की वजह से ही हम एक दूसरे से नफरत करते हैं, thought की वजह से ही हम एक दूसरे को शिकस्त देते हैं, thought की वजह से ही हम कहते हैं कि ये मेरा है, ये तेरा है। इस तेरे मेरे का जो खेल है वो thought चला रहा है। thought को समझना होगा, mind को समझना होगा कि क्या मैं mind हूं, क्या मैं thought हूं या कुछ और हूं। thought से बचना है तो सबसे पहले ये सवाल उठाना है कि who am आई, मैं क्या ये thought हूं, mind हूं जो हमेशा सोचता रहता है। जो सोचता है वो सुकून उसको नहीं मिल सकता, वो पीसफुल नहीं हो सकता। पीसफुल होने के लिए आपको Spirituality का रास्ता अपनाना होगा। Spirituality का रास्ता मतलब एफर्टलेसली खुद को जानना होगा, अपनी तमाम लेयर्स को हटाना होगा, जानना होगा कि मैं सोल हूं या मैं, या मैं thought हूं, मैं रूह हूं या मैं thought हूं, मैं कॉन्शियसनेस हूं या मैं thought हूं। वो कॉन्शियसनेस हो आप जो इस कायनात के जर्रे जर्रे में है, लेकिन आपने खुद को thought में फंसा रखा है। ये समझना होगा। ये सवाल बड़ा अहम है कि who am आई, मैं कौन हूं। यही सवाल किया था बुद्धा ने, यही सवाल किया था Rumi ने, यही सवाल समझदार लोग करते।